नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, एक सुंदर सी मेल हथेली हमारे सामने है और यहाँ पे देखिएगा, आपकी हथेली में अगर हम प्रथम दृष्टि डालते हैं, हथेली को अगर हम एक टक देखते हैं तो वर्तमान में आपकी हथेली में एक दूसरे को काटती हुई रेखाएँ, छोटी-छोटी गौण रेखाएँ जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है। और जब भी हमारी हथेली में गौण रेखाएँ बहुत ज़्यादा उभरने बैठ जाए, जालनुमा बनाने बैठ जाए, एक दूसरे को काटती हुई दिखाई दे, तो ये वर्तमान समय को बहुत ज़्यादा प्रभावित करता है। इसका नेगेटिव प्रभाव हमारे जीवन पर पड़ना शुरू हो जाता है। कहीं ना कहीं ये जो रेखाएँ एक दूसरे को काट रही हैं और ज़्यादा अवस्था में जन्म ले रही है, इसका असर आपके मन और मस्तिष्क पे सबसे पहले पड़ रहा है। कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन की स्थिति, उलझन की स्थिति, दुविधा की स्थिति यहाँ पे जन्म लेती हुई दिखाई दे रही है। कोई ना कोई उलझन बनी हुई है और वो इस प्रकार से उलझन है बनी हुई है कि वो कहीं ना कहीं सुलझने का नाम नहीं ले रही है। एक सही सी डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, निर्णय नहीं ले पा रहे हैं, आखिर करना क्या होगा। दूसरी बात है, इसका असर कहीं ना कहीं आपके आर्थिक क्षेत्र पे पड़ रहा है। आर्थिक रूप से ये रेखाएँ कमजोर करने का कार्य करती हैं। व्यक्ति को कहीं ना कहीं आर्थिक रूप से ये जो है कमजोर करती हैं और ये चीज हो रही होगी क्योंकि रेखाएँ स्पष्ट तौर पे जीवन के बारे में बताती हैं। तीसरा, कहीं ना कहीं इसका जो प्रभाव है, आपकी जो डेवलपमेंट है, आपकी जो प्रोग्रेस है, जो करियर का मामला है, चाहे आप व्यापार कर रहे हो, चाहे आप नौकरी कर रहे हो, उसमें जो प्रगति होनी चाहिए, जो डेवलपमेंट होनी चाहिए, जो अस्थायित्व उसमें होना चाहिए, कहीं ना कहीं वो अनबैलेंस अवस्था में आ रहा है। चौथा, इसका प्रभाव कहीं ना कहीं आपके रिश्तों पर भी पड़ रहा है। जिस प्रकार से रिश्तों का सुख मिलना चाहिए, जिस प्रकार से उनकी तरफ से खुशियां मिलनी चाहिए, उस प्रकार से उनकी तरफ से खुशियां या उस प्रकार का सुख प्राप्त नहीं होता है। ये रेखाएँ बहुत ज़्यादा उभरने बैठ जाएं तो सफलता के स्तर को घटाती हैं।
और कहीं ना कहीं आपके जीवन को अनबैलेंस करने की पूरी कोशिश करती हैं। जैसे जैसे ये बढ़ती हैं, इसका प्रभाव ज़्यादा बढ़ता है और निश्चित रूप से जब इसका प्रभाव बढ़ता है तो जीवन में संघर्ष की स्थिति उत्पन्न होने बैठ जाती है। आपको ये चीज़ यहीं पे रोकनी है। मैं आपके लिए एक प्राकृतिक क्रिया दूंगा, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दूंगा, आप उसको प्रॉपर तरीके से करिएगा, श्रद्धा विश्वास के साथ करिएगा, निश्चित ही जीवन में आपको अच्छे परिणाम देखने को मिलेंगे। इस चीज़ के अलावा आपकी सूर्य की उंगली अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं ये झुक रही है आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। यश पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा हो रही है, नेम फेम पाने की इच्छा बहुत ज़्यादा हो रही है और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा ज़बरदस्त दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं आप देखें, जैसे फोटो है, लगभग ये उंगली आपकी मिडिल फिंगर तक पहुंच रही है, लंबी ज़्यादा है, हल्की छोटी है, बाकी लंबी बहुत है ये। ऐसी अवस्था में जब उंगली रहती है और हथेली में इस प्रकार की चीज़ें रहती हैं तो कहीं से एकाएक धन आ जाए, इसकी चाह, इसकी फितरत व्यक्ति के अंदर जन्म लेने बैठ जाती है। ये यहाँ पे दिख रही है, कहीं ना कहीं जो है चाह और फितरत ऐसी बनती हुई दिख रही है कि कहीं से एकाएक धन आ जाए, इसकी फितरत ज़्यादा रहेगी, इसकी चाह ज़्यादा बनी हुई यहाँ पे स्पष्ट दिखाई देती हुई नजर आ रही है। अब दूसरी बात देखो, इसमें एक ही साथ कुछ योग बन रहे हैं। इसके साथ आप देखेंगे आपके मस्तिष्क रेखा भी पूरी दिखाई दे रही है, पूरी हथेली को पार करती हुई दिखाई दे रही है। इस अवस्था में बहुत ज़्यादा प्राय आप सोच रहे हैं, ज़्यादातर हमेशा कल्पनाओं में डूबे रह रहने वाले व्यक्ति हैं, माने कल्पनाएं बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, उसी में डूब रखे हैं। आपका जो मन है वर्तमान में वो कहीं ना कहीं एकाग्रचित कम है। हाँ, ये बात जरूर है, इन परिस्थितियों से आगे श्रेष्ठ सफलता भी हासिल करेंगे, लेकिन आपका जो मन है बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में डूबा रहेगा। हाँ, बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा रहेगा, सोचने की शक्ति बहुत ज़्यादा रहेगी, कल्पना की शक्ति बहुत ज़्यादा रहेगी, लेकिन कल्पनाओं में बहुत ज़्यादा डूबे रहेंगे, मन एकाग्रचित्त नहीं हो पाएगा। और एक बात और है, कितना भी कुछ मिल जाए संतुष्टि नहीं मिल पाएगी। ठीक, ये चीज़ें कुछ आपकी हथेली में स्पष्ट बन रहे हैं। एक चीज़ और बन रही है यहाँ पे, अगर हम देखें, ये जो उंगली है तर्जनी की उंगली, इसके नीचे का जो ये भाग है, ये शनि की तरफ झुकता हुआ चला जा रहा है और इसका झुकना बताता है कि परिवार को लेके भी कुछ चिंताएं कहीं ना कहीं यहाँ पे दिखाई दे रही हैं। और जिस प्रकार से आपका बृहस्पति है, ये स्पष्ट कह रहा है कि कहीं ना कहीं जो है जीवन काल के ढाई वर्षों तक, क्योंकि ये ढैया में बैठा है, ढाई वर्षों तक इसका प्रभाव रहेगा। मानी कहीं ना कहीं जो है परिवार को लेके कुछ ना कुछ चिंताएं बनी रह सकती है, इसकी संभावना है। दूसरी बात है कि यहाँ पे अगर देखें तो ये साधारण अवस्था में बैठ गए हैं। देवगुरु बृहस्पति जो ऋषि ग्रह है हमारी हथेली में बैठने वाले, जुपिटर का माउंट शनि की तरफ भी देख रहा है, साधारण अवस्था में भी बैठ गया है। इस अवस्था में ये आपके अंदर साधारणता देते हुए दिख रहे हैं, सामान्य सा व्यक्तित्व देते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। हाँ, इनके नैसर्गिक गुणों के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा, देखा जाए तो दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी, आर्थिक पक्ष लगभग ठीक ठाक रहेगा, यश की प्राप्ति के लिए मन में झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा। करियर के कुछ खास क्षेत्र हैं, इनमें बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं दिखाई दे रही है, बहुत ज़्यादा कामयाबी नहीं दिखाई दे रही है। शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है, ठीक है ना। इन क्षेत्रों में अगर काम करने की सोच रहे होंगे या काम कर रहे होंगे तो न तो बहुत बड़ी कामयाबी है और न बहुत बड़ी तरक्की यहाँ पे दिखाई दे रही है अभी ढाई सालों तक। कुछ ऐसे क्षेत्र हैं अगर आपका सूर्य पुष्ट हो जाता है या आप निरंतर अपने सूर्य को पुष्ट कर लेते हैं तो उन क्षेत्रों में आपको जबरदस्त जो है फलो देखने को मिलेगा और जो करियर का मामला है, जो धन का मामला है, उसमें बहुत बड़ी कामयाबी आपको मिलेगी। ये है आपका मंगल का क्षेत्र और उससे संबंधित करियर है। क्या है, थोड़ा इसको देखने की हम कोशिश करते हैं। देखिएगा क्या बन रहा है आपका। ये निम्न मंगल का क्षेत्र है, ये आपका उच्च मंगल का क्षेत्र है, ठीक है ना। निम्न मंगल पे आप देखेंगे एक, दो, तीन और चार स्पष्ट रेखाएं जन्म ले रही है। और जब चार हो तो एक हो तो सिंगल पावर, दो हो तो डबल पावर, तीन हो तो ट्रिपल पावर और चार हो तो फोर्थ पावर। जबरदस्त पावर की रेखाएं हैं। लेकिन वर्तमान में क्या है, ये रेखाएं पूरी तरह से छत बिछत अवस्था में है। मानी रेखाएं इसको काट के इसके महत्व को, इसकी पावर को खत्म कर रहे हैं।
क्या करना आपने? दिव्य योग ध्यान क्रिया करना है, एक प्राकृतिक क्रिया करना है जिससे ये चीज़ें हट जाएं। अब ये यहाँ पे रेखाएं हैं, अगर आपका ये कटने वाली रेखाएं हट जाती हैं दिव्य योग ध्यान क्रिया के कारण निरंतर, तो इन रेखाओं का प्रभाव आपके जीवन पर पड़ने बैठ जाएगा, ठीक है ना। लेकिन कम से कम 18 महीने तक किसी भी क्षेत्र में आप जाएंगे बहुत कुछ तरक्की नहीं है, आपको थोड़ा इंतजार करना है। आप लाख प्रयास करें, लाख उपाय करें, कुछ नहीं होने वाला। ये मत कहिएगा मैंने हाथ दिखाया था, मैंने जो है उपाय भी किए थे, लेकिन कुछ हो नहीं रहा है, सब ठगते हैं, ये विचार आएगा मन में, लेकिन 18 महीने तक कुछ नहीं होने वाला। अगर आप उपाय नहीं करते तो उसके बाद भी कोई गारंटी नहीं है। लेकिन आप दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया, प्राकृतिक क्रिया प्रॉपर तरीके से करते हैं तो 18 महीने के बाद इनका जो नेगेटिव प्रभाव है पूरी तरह से खत्म हो जाएगा। ये रेखाएं निश्चित रूप से आपको अच्छा फल देंगी। क्या फल देंगी? चाहे करियर के रूप में हो, चाहे सामाजिक स्तर के रूप में हो। ये रेखाएं कहीं ना कहीं इनका मतलब है कि आने वाले समय में आपको दूसरों का सहयोग बहुत अच्छे रूप में मिलने वाला है। जीवन में हनुमान जी की बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर रहेगी, इसका ये संकेत दे रहे हैं। दूसरा, इन रेखाओं की वजह से आपकी जो अच्छी प्रतिभा है, आपके अंदर जो तीव्र बुद्धि है, वो निखर करके सामने आएगा, उसका आप जबरदस्त फायदा उठाएंगे। ऐसा भी व्यक्तित्व आपका निखर कर आएगा कि कहीं ना कहीं जो सोचने की और जो समझने की शक्ति है आपके अंदर, उसका आप जबरदस्त फायदा उठाएंगे। और जीवन काल में एक बार यदि कोई निर्णय ले लेंगे तो उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी रखेंगे। आपका व्यक्तित्व अपने आप में अच्छा खासा प्रभावशाली रहेगा, ये रेखाएं कह रही है। 18 महीने को बाद से हल्के रूप में आपको परिवर्तन दिखने बैठ जाएगा। जो उपाय दे रहा हूं अगर विधिवत तरीके से करते हैं, अपने रूटीन में भी थोड़ा जो है परिवर्तन कर लेते हैं तो। अब रहा करियर का बात। मंगल हमेशा भूमि का कारक होता है। ये रेखाएं जीवन की सहयोगी रेखाएं हैं, धन की रेखाएं हैं। जमीन जायदाद से संबंधित अगर कोई काम करेंगे, चाहे जमीन लेना हो, बेचना हो, मकान बनाना हो और सेल करनी हो, जमीन जायदाद से जुड़े कामों में जबरदस्त लाभ मिलेगा। इन कामों को आप करेंगे तो इसमें शुरुआती दौर में तो बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन उसके बाद का जो समय है बहुत बड़े स्तर का है।
कहीं जो है, जो आपकी कल्पनाएँ हैं उनसे भी बाहर है, बहुत बड़े स्तर का है। अब वो बहुत बड़े स्तर में होने बैठेगा ढाई वर्षों के बाद से। शुरुआती जो फायदा होने बैठेगा अट्ठारह महीने के बाद से, उससे पहले कुछ नहीं है। उससे पहले आपने नींव रखनी है, तैयारियाँ करनी है, अपने को जो है सजग रखना है, ठीक है ना। काम कहीं ना कहीं उसका बेस तैयार करने में लग जाना है। जमीन जायदाद से संबंधित कामों में, रियल एस्टेट से संबंधित कामों में जबरदस्त फायदा दिलाएगा। नाव या बोट संबंधी कोई काम हो उसमें जबरदस्त फायदा होगा। कागज का उद्योग संबंधी कोई अगर काम करते हैं, अपना काम करते हैं और अपने नाम से करते हैं, ऐसे नहीं बच्चों के नाम से किया, बीबी के नाम से किया, ये काम आपको अपने नाम से ही अगर करते हैं तो जबरदस्त फायदा मिलेगा। अगर आपका सूर्य कहीं ना कहीं अच्छी अवस्था में आ गया, जैसे इसमें मछली का चिन्ह बन रहा है, चतुष्कोण बन रहा है, त्रिकोण बन रहा है, दिव्य सूर्य क्रिया करते हैं और लकड़ी संबंधी अगर कोई काम करते हैं तो इन कामों में आपको जबरदस्त फायदा होगा, बहुत बड़े स्तर का आपका काम होगा, चाहे वो फर्नीचर का है या लकड़ी संबंधी किसी भी प्रकार का काम है सूर्य के ठीक होने पे, ठीक है ना। अब मैंने करियर के बारे में आपको स्पष्ट तरीके से बता दिया किसमें जो है अच्छा नहीं है और किसमें बहुत बड़ा है। अब जैसे शिक्षा का क्षेत्र बताया है कि ठीक नहीं है, तो उसके अंदर बहुत सारे क्षेत्र आते हैं शिक्षा में, इंजीनियरिंग में बहुत सारे आते हैं। अब एक एक पर्टिकुलर चीज़ के बारे में नहीं बताऊंगा, आप खुद समझ जाएं। भूमि संबंधी में बहुत बड़ा लाभ है, ये सारी चीज़ें मैंने आपको बता दी है और कब तक हथेली की स्थिति ठीक नहीं है ये भी बता दी है। अब देखिएगा, यहाँ पे मैंने मंगल का बताया। मंगल के साथ साथ आप देखो, इसको सपोर्ट करने के लिए एक बुध रेखा भी आपकी हथेली में है। और यहाँ पे देखेंगे बुध रेखा जो है कहीं ना कहीं इस तरह से निकलती हुई और फिर इस तरह से निकलती हुई कुछ रेखाएं आगे बढ़ रही हैं। जैसे जैसे ये रेखाएं स्पष्ट होती जाएंगी, आपका जो व्यापार का क्षेत्र है मंगल से संबंधित, उसका साम्राज्य बढ़ता जाएगा और कहीं ना कहीं आप अपनी एक अलग यूनिक पहचान बनाएंगे। ये रेखाएं डबल स्थिति में हैं, एक दूसरे को पावर देती हुई दिखाई दे रही हैं। और ये रेखाएं क्या कह रही हैं कि कहीं ना कहीं जो आपकी एज है, आयु है, वो अच्छी खासी रहेगी, सफलता आपके हाथ लगेगी, सफलता दिखाने वाली ये रेखा कहलाती है।
मंगल से संबंधित जो व्यवसाय है उसमें बहुत बड़ी तरक्की आपको मिलेगी। कहीं ना कहीं वाणी को बेचेंगे, मानी बोलने के ढंग के कारण आप अपने जीवन काल में जबरदस्त धन कमाएंगे, लेकिन एक कमी भी रहेगी। कहीं ना कहीं जब तरक्की की सीमा तय कर रहे होंगे तो पेट के रोग भी उजागर होने बैठ जाएंगे, पेट से संबंधित परेशानियां जन्म लेनी बैठ जाएंगी। इसका आपको विशेष ध्यान रखना पड़ेगा, ठीक है ना। ये समस्याएं आएंगी ही आएंगी, इसको जो है कोई ईश्वरीय शक्ति नहीं रोक सकती है। आपकी हथेली बता रही है, आपके पंच तत्व इसी प्रकार इशारा कर रहे हैं। लेकिन बहुत बड़ा संकट में डालने वाली चीज नहीं है, लेकिन ध्यान रखना बहुत जरूरी है स्वास्थ्य से संबंधित ऐसी चीजों में। अब देखिएगा यहाँ पे एक तो यहाँ पे इस प्रकार से एक त्रिभुज भी बन रहा है, चतुष्कोण भी बन रहा है। चतुष्कोण पे जो है चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा है। गंभीर किस्म का व्यक्तित्व भी रहेगा, दयालु वाला व्यक्तित्व भी रहेगा, लेकिन कल्पनाएं बहुत ज़्यादा रहेंगी। हाँ, परिस्थिति कैसी भी हो, लेकिन आने वाले समय में धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व बना रहेगा। और कहीं ना कहीं अपना घर की अगर सुख प्राप्त न हुआ हो तो जीवन काल में अपने कमाए हुए पैसों से अपने घर का सुख बहुत बड़े रूप में प्राप्त होगा, होगा ही होगा, स्टैंप लगा रहा है, ठीक है ना। ये चीज़ों को ये यहाँ पे दिखाता हुआ नजर आ रहा है। अभी एक रेखा इस तरह से है और चंद्रमा कमजोर है। ये रेखा एक चीज देती है, नेगेटिव चीज देती है। ये रेखा है तो आपकी हथेली में पैसा टिकना बहुत मुश्किल हो जाएगा। आपके पास लाख आए, करोड़ आए, एक से ज़्यादा स्रोतों से आए, लेकिन बरकत नहीं आती है, पैसा नहीं टिक पाता है, आप धन का संचय अपने अनुरूप नहीं कर पाते हैं, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं इसका ध्यान रखेंगे। दूसरी बात है, चंद्रमा थोड़ा नेगेटिव स्थिति में दिखाई दे रहा है, कुछ समय तक ये मन को गड़बड़ रखेगा, कहीं ना कहीं मानसिक परेशानी देगा ही देगा, और इसका असर दो से सवा दो से सवा दो साल तक कहीं ना कहीं बना रहेगा। कई बार भावुकता का सामना करना पड़ेगा, कई बार इमोशनली थोड़ा परेशान हो सकते हैं, कई बार मन खराब रह सकता है, व्याकुल रह सकता है, भटक सकता है, कहीं ना कहीं खराब सा रह सकता है। और ये भी यही बता रहा है कि मन से सीधा जुड़ा हुआ है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, इसलिए मन सही नहीं होगा तो पेट की दिक्कतें आने की संभावना बनी रहेगी। दूसरी बात, जब चंद्रमा खराब होता है हथेली में ये वाला पार्ट खराब होता है, अनबैलेंस होता है, तो ऐसे लोगों को माँ का सुख मिलना बहुत मुश्किल होता है। और चंद्रमा खराब रहता है तो नींद आने में भी दिक्कतों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। तो कहीं ना कहीं ये चीज़ें भी बनी रहेंगी, इसकी तरफ आपको सहज रहना। करना क्या है, योगा है, प्राणायाम है, दिव्य योग ध्यान क्रिया है, दिव्य सूर्य क्रिया है, इसको जरूर करिएगा। कुछ मैं प्राकृतिक उपाय दूंगा, विधिवत तरीके से करिएगा, जबरदस्त लाभ होगा। थोड़ा लेट होगा लेकिन जबरदस्त होगा और अच्छा खासा लाभ आपको जीवन में प्राप्त होगा। ठीक है ना। कहीं ना कहीं जो बेहतरीन चीज़ें हैं ढाई वर्षों के बाद अच्छी दिखाई दे रही है। क्यों दिखाई दे रही है कि जो ग्रह बैठे हैं वो ढैया में बैठे हुए हैं। ठीक है ना, इसका आपने विशेष ध्यान रखना है। अब हम आपकी हथेली का लगातार विश्लेषण करते हैं। यहाँ पे ये उंगली हल्की झुकी हुई है, धार्मिक भावनाएं बड़ी मात्रा में रहने वाली हैं, ये बता रही है। ये सीधी खड़ी है, जो मानसिक क्षमता है, जो आध्यात्मिक क्षमता है और जो बौद्धिक स्तर है वो शानदार रहेगा। कर्म में विश्वास रखने वाला व्यक्तित्व बना रहेगा। इसके बारे में हमने बता दिया है। ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है इसकी तरफ, धन कमाने की ललक जबरदस्त बनी रहेगी और ये इसकी तरफ दिखाई दे रही है। कहीं ना कहीं वाणी को बेचकर या बोलने के ढंग से जीवन काल में धन कमाएंगे और अपने व्यापार में, नौकरी में नहीं, अपने व्यापार में अच्छी खासी प्रगति कमाएंगे। मंगल से संबंधित व्यापार में श्रेष्ठ सफलता को अर्जित करेंगे और कम से कम ढाई वर्षों के बाद चीज़ें आपके अंडर में पूरी तरह से आएंगी, ऐसी संभावना है। अपने बलबूते पे कुछ करने वाला व्यक्तित्व है और इसके कारण उच्च वर्ग का व्यक्तित्व आपका जीवन में रहेगा। ठीक इस प्रकार से ये जो है चीज़ों को यहाँ पे बताती हुई दिखाई दे रही है। थोड़ा सा पीछे की तरफ झुक रहा है। शुक्र का पर्वत बली है, शुक्र प्रधान व्यक्तित्व है। ठीक है ना। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ बहुत ज़्यादा आकर्षण रहेगा और कहीं ना कहीं हाँ चुटकी बजाते ही दोस्त बनाने की क्षमता भी रहेगी। जहाँ इच्छा शक्तियाँ बहुत अच्छी रहेगी, काम के प्रति जिद रहेगी, वहीं तर्क शक्ति भी बेहतरीन रहने की संभावना है। यहाँ पे अगर हृदय की रेखा देखें, सीधी बृहस्पति से मिलन कर रही है। बृहस्पति के पुष्ट और सुंदर होने पे चाहे आप व्यापार करें, चाहे नौकरी करें, चाहे और भी काम करें, समाज में एक श्रेष्ठ जीवन व्यतीत करेंगे। ये योग स्पष्ट बताता हुआ यहाँ पे नजर आ रहा है। इस लाइन के बारे में हमने बता दिया है। जीवन की रेखा इस तरह से आती हुई और यहाँ पे इस रेखा से इस तरह से मिल रही है।
जीवन में निश्चित ही निरंतर उन्नति का द्योतक है। परिवार के प्रति जो है समर्पण की भावना यहाँ पे दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर देखेंगे करियर और धन की रेखा सीधी जाती हुई यहाँ पे जा रही है, लेकिन बीच में जो है नेगेटिव ऊर्जा इसको काट रही है। जब तक नेगेटिव ऊर्जा का जबरदस्त प्रभाव रहेगा तब तक करियर के मामले में और धन के मामले में अस्थायित्व नहीं आ पाएगा। तो इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया, दिव्य सूर्य क्रिया और दिव्य प्राकृतिक क्रिया जरूर करिएगा। ये तीन क्रियाएं जीवन में आपको बहुत सफलतम स्थिति में ले जाएंगी। 18 महीने के बाद से चीज़ें आपके अंडर में आनी शुरू हो जाएंगी। ढाई वर्षों के बाद जो है जीवन पूरी तरह से कहीं ना कहीं आपके कंट्रोल में आ जाएगा, चीज़ें अस्थायित्व की ओर आने लगेंगी। चाहे परिवार के मामले में हो, चाहे करियर के मामले में हो, चाहे धन के मामले में हो और चाहे स्वास्थ्य के मामले में हो, कहीं ना कहीं जो है आपकी पकड़ मजबूत होगी, चीज़ों में कहीं ना कहीं खुशियाँ मिलनी शुरू हो जाएगी। यहाँ पे अगर हम देखते हैं, ये पहली रेखा आपकी जो है यहाँ पे ये है आपकी स्वास्थ्य की रेखा, बहुत अच्छी है, लेकिन बीच में कहीं ना कहीं गैप दिखाई दे रहा है। ये गैप का समय यही है। यहाँ पे अभी एक डेढ़ वर्षों तक संघर्ष दिखाई दे रहा है। जल्दबाजी में, भावनाओं में आके कोई बड़ा निर्णय न ले, धन के नुकसान को बताता हुआ दिखाई दे रहा है। और स्वास्थ्य के प्रति विशेष सावधान रहे और विशेषकर पेट संबंधी परेशानियां उत्पन्न न हो, इस तरफ ध्यान दीजिएगा। आगे स्वास्थ्य बहुत अच्छा है, चीज़ें बेहतरीन स्थिति में दिखाई दे रही है। सेकंड भाग ये आपका जो है धन रेखा है, संपत्ति की रेखा। जैसी भाग्य रेखा से जो है ये नेगेटिव ऊर्जा का प्रभाव निकलता है, जीवन में धन के मामले में बहुत शानदार रहेगा। तीसरी रेखा है सुख की रेखा। देखो निश्चित तौर तौर पे सुख की रेखा बहुत शानदार है। आने वाले समय में विशेषकर ढाई वर्षों के बाद का जो समय है, आप अपने स्वास्थ्य, अपने धन और सुख को भोगने का फायदा उठाएंगे। चौथी रेखा आदि अधूरी है, ये सम्राट रेखा होती है। ये आदि अधूरी है, अगर इष्ट की पूर्ण शरणागति जाते हैं, काम में एकाग्रता रहती है, तो कहीं ना कहीं सम्राट के योग बनेंगे और अपने क्षेत्र में बहुत बड़ी प्रसिद्धि आप हासिल करेंगे। यहाँ पे अगर हम देखें इस तरह से जो है कुछ रेखाएं जो है बनती हुई दिखाई दे रही है। मछली का चिन्ह एक शानदार दिखाई दे रहा है, केतु का यहाँ पे प्रभाव पड़ रहा है। निश्चित रूप से धार्मिक भावनाएं ज़्यादा रहेंगी और कहीं ना कहीं यात्राओं का भी जीवन में मौका मिलता हुआ यहाँ पे स्पष्ट तरीके से दिखाई देता हुआ नजर आ रहा है।
चीज़ें यहाँ भी इस क्षेत्र में भी यही चीज़ें बन रही है। निश्चित तौर पे ये यात्राओं के मौके को बताता हुआ नजर आ रहा है। शुक्र का पर्वत बहुत सुंदर है, अति बली है, ठीक है ना। तो कहीं ना कहीं जो थोड़ा फूला हुआ नुकीला सा दिखाई दे रहा है, लेकिन सुंदर है। देखिएगा, अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनालिटी पर विशेष ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, ये चीज़ें ज़्यादा रहेंगी। नई चीज़ों के प्रति रुझान बना रहेगा, नए फैशन के प्रति, नए कपड़ों के प्रति, मार्केट में नई चीज़ों के प्रति रुझान ज़्यादा बना रहेगा। हाँ, सुंदरता और आकर्षण भी आपके अंदर मौजूद रहेगा। कहीं ना कहीं आपकी जो पर्सनालिटी अच्छी खासी डेवलप होगी। लेकिन देखिएगा, ये थोड़ा नुकीला टाइप का है, चंद्रमा भी कमजोर है, तो कहीं ना कहीं जो है कुछ समय तक मानसिक कष्ट रहेगा और बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी आपकी नज़रों में देखा जाए तो अभाव की स्थिति को भी जन्म देगा। और जो वास्तविक सुख है, चाहे परिवार की तरफ से हो, चाहे कुटुंब की तरफ से हो, चाहे करियर और धन की तरफ से हो, चाहे स्वास्थ्य की तरफ से हो, एक एक्चुअल जो सुख होता है उसको भोगने में कठिनाइयाँ आएंगी। तो इसके लिए क्या करना है, बृहस्पति को ठीक करना है। दूसरी बात अगर देखें, निम्न मंगल थोड़ा सा जो है कंफ्यूजन की स्थिति, दुविधा की स्थिति और उलझन की स्थिति पैदा कर रहा है और कहीं ना कहीं जो है जो निर्णय लेने की क्षमता है उसमें असर डालता हुआ दिखाई दे रहा है। लेकिन उच्च मंगल ठीक है, पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, इसके बारे में हमने बता दिया है। शनि की बात करें तो शनि कभी-कभी बेवजह की चिंताएं देता हुआ दिखाई दे रहा है या कुछ ऐसी वजहें पैदा कर रहा है जिसके कारण कहीं ना कहीं चिंता बनी रहे और सुबह उठने में विशेषकर जो है आलस्य रहेगा, तकलीफ जो है बनी रहेगी। लेकिन जब एक बार उठ गए तो दोबारा फिर वो आलस्य नहीं छुएगा। तो इसलिए कोशिश करें सुबह जितना जल्दी हो सके उतना जल्दी उठने की कोशिश करें और योगा प्राणायाम वगैरह करने की कोशिश करें। यहाँ पे एक शानदार मछली का चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है। सूर्य जब ऊर्जा पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड करने बैठ जाएगा तो अपने कार्य क्षेत्र में, विशेषकर मंगल से संबंधित कार्य क्षेत्र में अपनी एक यूनिक पहचान बनाएंगे, कार्यों में बहुत बड़ा विस्तार मिलेगा। यहाँ पे ये वर्ग का साइन भी शानदार बन रहा है और यहाँ पे जो है कहीं ना कहीं एक बड़ा त्रिभुज का साइन बन रहा है।
निश्चित रूप से सूर्य के मजबूत होने पे मल्टीपल सिटी का व्यापार आपके हाथ लग सकता है, आप बहुत बड़े व्यापारी बन सकते हैं। और धन के मामले में कल्पनाओं से भी कहीं अधिक जो है धन अर्जन कर सकते, एक झटके का धन, एका एक बहुत बड़ा धन आपके हाथ लग सकता है केवल एक ही जो है डील पे। इस प्रकार के योग यहाँ पे बन रहे हैं। लेकिन अभी अगर देखें सूर्य आपका बहुत ज़्यादा कमज़ोर स्थिति में है, पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है। ये स्पष्ट तरीके से बता रहा है कि वर्तमान में जो आपके द्वारा प्रयास किए जा रहे हैं वो पूरी तरह से सफलता की स्थिति में नहीं पहुंच पा। जो आप मेहनत कर रहे हैं, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। जो आपके अंदर क्वालिटी है, जो आपके अंदर योग्यता है, उस तरह से चीज़ें उभर कर नहीं आ पा रही है, निखर करके नहीं आ पा रही है। एक सहजता से, एक सरलता से आपको रास्ता नहीं मिल पा रहा है। और आर्थिक स्थिति भी जिस स्तर की होनी चाहिए थी, कहीं ना कहीं उस स्तर से नीचे है। क्यों? क्योंकि आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो परस्पर सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कहीं ना कहीं अगर देखा जाए तो शारीरिक स्वास्थ्य है, जीवन की वास्तविक खुशहाली है, जीवन का उत्साह है, जीवन की ऊर्जा है, ये चीज़ें अनबैलेंस रूप में है। इनकी कहीं ना कहीं आपको चिंता करनी पड़ रही है, क्या करना चाहिए। आपको मैं एक दिव्य सूर्य क्रिया निश्चित तौर पे दूंगा, अनुशासनात्मक ढंग से करिएगा और उनको श्रद्धापूर्वक करिएगा और दिए हुए समय का विशेष ध्यान रखिएगा, उस समय कर लीजिएगा। निश्चित ही अगर आप उसको एकाग्रचित्त मन से करते हैं, विधि से करते हैं, तो धीरे धीरे आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ तालमेल में आ जाएंगे और इसका असर आपके जीवन के तमाम आयामों पे निश्चित पड़ेगा। निश्चित रूप से आपकी जो शारीरिक सेहत है बेहद अच्छी होगी, आपका जो मानसिक संतुलन है परफेक्ट होगा, आपका जीवन कहीं ना कहीं सहजता से चलेगा, आपके कार्यों में विस्तार मिलेगा और कहीं ना कहीं जो श्रेय है उसका, जो क्रेडिट है उसका, वो अच्छे रूप में मिलना शुरू हो जाएगा। फिर चाहे शारीरिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, चाहे उत्साह हो, चाहे ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी। ये चीज़ें हमेशा आपके साथ रहेंगी। क्रिया मैं दे दूंगा, बाकी करना न करना आपके समझ और आपका निर्णय होगा। यहाँ पे बुध का पर्वत अगर देखें बहुत ज़्यादा बैठा हुआ है।
ऐसे में व्यक्ति की जो वाणी की शक्ति है वो आकर्षण करने वाली नहीं रहती है। ऐसे में व्यक्ति अपने आप को किसी भी प्रकार से जाहिर नहीं कर पाता है, व्यक्त करने की जो क्षमता है वो कमजोर रहती है। ऐसे में व्यक्ति अगर व्यापार कर रहा होता है तो व्यापार बहुत ज़्यादा मध्यम स्थिति में ना के बराबर रहता है। और कहीं ना कहीं जो है ऐसी स्थिति हो तो धन के मामले में भी व्यक्ति कमजोर रहता है। क्या करना चाहिए बुध को ठीक करने के लिए, ये मैं आपको निश्चित रूप से जो है लिख करके दे दूंगा, आप बुध को थोड़ा ठीक कर लीजिएगा। अगर देखा जाए तो मैंने आपकी पूरी हथेली का विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ, करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको अच्छा लाभ मिलेगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।